थांदला सर्किट हाउस पर इस समय मेरे साथ मौजूद हैं कलसिंह भाबर जी, बीजेपी के अनुसूचित जनजाति मोर्चे के प्रदेश अध्यक्ष हैं। एक बड़ी जिम्मेदारी संगठन ने उनको दी थी, तो चुनावी साल है तो कुछ चर्चाएँ उनसे करते हैं। कलसिंह जी, आप विधानसभा लड़ेंगे या लोकसभा? पहला तो लोगों की जिज्ञासा ये है।
जैसा मुझे शीर्ष नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी संगठन जो निर्देश देंगे, मैं उस निर्देश का पालन करूँगा।
जनजाति मोर्चे की क्या तैयारियाँ हैं विधानसभा चुनाव को लेकर? आप प्रदेश भर में घूम रहे हैं।
जनजाति मोर्चा पूरे प्रदेश में जो हमारी सैंतालीस विधानसभा सीटें हैं, उसमें से हम 40 से 45 तक हम जीतने का पूरा प्रयास करेंगे और जीतेंगे, ऐसा मुझे पूरा भरोसा है।
सरकार को लेकर राहुल गांधी का एक बयान आया कि 150 सीटें कांग्रेस जीत रही है और अपनी सरकार बना रही है मध्य प्रदेश में।
राहुल गांधी तो कुछ भी बोल दें, कुछ भी कह दें, उनके पास कोई योजना नहीं है, उनके पास कोई लक्ष्य नहीं है, उनका कोई उद्देश्य नहीं है, इसलिए मुँह से जो भाषा निकल जाती है वो निकलती है उनके मुँह से।
अच्छा, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी कांतिलाल जी ने कल और, और कहा कि ये पैसा तो फर्जी एक्ट है।
पैसा एक ऐसा ऐसी योजना है जो हमारे पूर्वज करते आए। माननीय दिलीप सिंह जी भूरिया ने उन सबको दृष्टिगत रखते हुए हमारे जनजाति समाज को आगे बढ़ाने की दृष्टि से हमारे जनजाति समाज मजबूत हों, वो स्वयं निर्णय निर्णायक बने, वो स्वयं स्वावलंबी बने, वो स्वयं अपना निर्णय करें और अपने इस देश को, अपनी संस्कृति, अपने रीति रिवाज, अपने परंपराओं को सुदृढ़ बनाते हुए बनाए रखने के लिए उन्होंने जो पैसा एक्ट कानून बनाया, वो वास्तव में हमारे जनजाति समाज के लिए, हमारे आदिवासी समाज के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसके कारण हमारा समाज ताकतवर बनेगा, हमारा समाज स्वावलंबी बनेगा। हमारी दृष्टि है कि गरीब जो व्यक्ति इस देश में निचले गांव तक रहता है, उसने आज संस्कृति बचाए हुए हैं, परंपराएं बचाए हुए हैं, वो रीति रिवाज परंपराएं आज भी हमारे जनजाति समाज के निर्वहन करते आ रहे हैं। उनको देखते हुए पैसा एक्ट बहुत महत्वपूर्ण है।
अच्छा, जयस को लेकर क्या तैयारी है? क्योंकि आपने पिछले इंटरव्यू में कहा था कि जयस तो कुछ पढ़ा लिखे लड़कों का ये एक संगठन है और ये हकीकत से दूर है।
किसी के पास कोई लक्ष्य होना चाहिए, कोई उद्देश्य होना चाहिए, कोई मकसद होना चाहिए। जयेश के पास कोई लक्ष्य नहीं, कोई मकसद नहीं, कोई उद्देश्य नहीं है।
एक अभी आंधी आती है और आंधी उठकर बहुत ज़ोर से आंधी आती है और वो कहीं कचरा इकट्ठा कर जाती है, कहीं पेड़ पौधों को तहस नहस कर जाती है। इस प्रकार को जयेश खड़ा हुआ था, मगर वो अपने आप समाप्त सा हो गया है। अब जयेश की कोई भूमिका नहीं है।
अंतिम सवाल, कल प्रेस कॉन्फ्रेंस में पलायन को लेकर बड़ा हमला किया कांग्रेस ने, कहा कि बीजेपी के राज में जबरदस्त पलायन हो रहा है झाबुआ जिले से।
पलायन पहले था कांग्रेस के सरकार में, पूरे पूरे घर खाली हो जाते थे। हमारे घरों के सामने दरवाजे पे कांटे, दरवाजों पर कांटे लगाकर हमारे लोग पलायन हो जाते थे। आज पलायन के नाम पर कोई भी नहीं है। आज देखें हम सारे जो मजदूर पहले कांग्रेस के समय में बड़े बड़े सिटियों में चौराहों पर खड़े रहते थे, आज थांदला में ऐसे चौराहे भर जाते हैं, आज झाबुआ में वो चौराहे भर जाते हैं, आज मेघनगर में वो चौराहे भर जाते हैं। और जिस प्रकार से माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की योजना प्रधानमंत्री आवास योजना है, तो गांव-गांव में निर्माण हो रहे हैं और सारे हमारे गांव के यहीं के लोग यहीं पर अपनी मजदूरी कर रहे हैं और यहीं पैसा कमा रहे हैं और यहीं खर्च कर रहे हैं।
अंतिम सवाल, कितनी सीटें जीत रही है मध्य प्रदेश में बीजेपी?
भारतीय जनता पार्टी का लक्ष्य 200 पार और जीतेंगे। जिस प्रकार से योजनाओं को धरातल पर उतारने का काम भारतीय जनता पार्टी ने करा है, आम आदमी का विश्वास जीता है। माननीय नरेंद्र मोदी जी का जो नारा है, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, उस तर्ज पर भारतीय जनता पार्टी धरातल पर है और हम जीतेंगे।
तो ये थे कलसिंह भाबर जी, प्रदेश जनजाति मोर्चे के अध्यक्ष। दावा है कि 200 सीटों के साथ बीजेपी फिर से सरकार बना रही है। इस इंटरव्यू पर आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए।